अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे आप सब? I hope सब लोग अच्छे से होंगे। एक बार फिर से welcome jk information update में। आज मैं scholarship की एक नोटिफिकेशन लेके आया हूँ आपके सामने। मैं आपको वो बोलूँगा कि उसमें क्या लिखा है। सोशल वेलफेयर की डिपार्टमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन आई है regarding scholarship prematric post matric की। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिसने भी हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करे और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करे, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत से जॉब रिक्रूटमेंट आने वाले हैं जे एंड के के लिए, तो उसकी नोटिफिकेशन सारी इस पे मौजूद होगी। और हम कैसे घर बैठ के फॉर्म ऑनलाइन फिल कर सकते हैं फ़ोन से, वो भी मैं इस पर अपलोड करूँगा वो वीडियो। इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हो आप jk social welfare department की तरफ से जो हर हर साल prematric post-Matric scholarship हम फिल करते हैं, तो उसकी जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड की गई है। Scholarship prematric post matric apply online 2021 last date extended. तो मैं आपको दिखाऊंगा कि कब तक वो एक्सटेंड किया गया है लास्ट डेट। अब देख सकते हो यहाँ पे prematric post matric scholarship 2021 apply online, J&K Social Welfare Department extended post matric scholarship last date. तो आप देख सकते हो यहाँ पे prematric post matric scholarship last date extended. आपको थोड़ा बहुत दिखाऊंगा यहाँ पे लास्ट डेट जो है post-Matric scholarship के लिए वो एक्सटेंड किया गया है jk social welfare department की तरफ से। तो मैंने सोचा आपके साथ ये शेयर करूं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है extended the timelines of filling up form for the fresh and renewal application for post matric scholarship scheme and scholarship scheme on NSP up to twenty January. Twenty January तक इसका लास्ट डेट है वो एक्सटेंड किया गया है post-Matric के लिए social Welfare Department के थ्रू। और जो यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे लिखा गया है, and also extension of last date for the first level of verification up to five January five February. तो फर्स्ट लेवल ऑफ वेरिफिकेशन जो है उसकी भी लास्ट डेट जो है वो एक्सटेंड किया गया है फाइव फरवरी तक, और second level of verification up to twenty February. जो सेकंड लेवल ऑफ वेरिफिकेशन है उसकी लास्ट डेट एक्सटेंड किया गया है ट्वेंटी फरवरी तक। तो जिसको भी अप्लाई करना होगा social Welfare Department के थ्रू scholarship के लिए post-Matric के लिए, वो कर सकते हैं, क्योंकि उसका जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड किया गया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आने वाले दिनों में इसमें और जॉब रिलेटेड वीडियोस अपलोड होंगे। Thank you so much.